Swami Vivekananda जी जूनागढ़ में निवास कर कर रहे थे, तब उन्होंने क्या क्या किया, इन सब की चर्चा कर रहे हैं। वैसे तो हमने कहा कि कई बार उन्होंने मुलाकात ली तो हम सभी मुलाकातों को पहले जूनागढ़ की सभी मुलाकातों को एक साथ ले रहे हैं। शायद उनकी अंतिम मुलाकात जो थी वो अठारह अप्रैल महीने में थी। शायद वो पालीताना के मंदिरों को देख करके वापस आ रहे थे। बम्बई की ओर जाने के पहले वे नडियाद और बड़ौदा गए। उस बीच पालीताना से नडियाद जाते समय बीच में वे जूनागढ़ गए होंगे, ऐसा अनुमान है। और उसी समय वे जूनागढ़ में उनकी अंतिम जो विजिट है, उस समय वे मनसुखराम सूर्यराम त्रिपाठी, बहुत ही सुप्रसिद्ध गुजराती साहित्यकार, इनके घर में वे ठहरे थे। इसका प्रमाण यही है कि भगवान श्री रामकृष्ण देव के सोलह पार्षदों में से एक और Swami Vivekananda के गुरु भाई स्वामी अभेदानंद जी महाराज, वे भी उस समय सारे भारत का परिभ्रमण कर रहे थे और कई बार इस प्रकार से Swami Vivekananda जी से आकस्मिक मुलाकात हो जाती थी, जिसमें कि एक मुलाकात यह है कि उन्होंने जूनागढ़ में सुना, वे तो गए थे द्वारका के दर्शन के लिए। तो द्वारका के दर्शन जाने के पहले जब जूनागढ़ में गए तो वहाँ पर उन्होंने सुना कि एक बंगाली साधु आए हैं जो बहुत अच्छा इंग्लिश बोलते हैं। तो उस समय के ज़माने में जैसा हमने कल बताया कि इंग्लिश जानने वाले साधु बहुत कम थे, तो उन्होंने सोचा हो न हो यह नरेंद्र, हमारे नरेंद्र ही हैं, यह सोचा। और फिर खोजते खोजते वे जहाँ Swami Vivekananda उतरे थे वहाँ चले गए। ये मनसुख राम त्रिपाठी के यहाँ थे। और हाँ, उन्होंने यह भी सुना कि स्वामी सच्चिदानंद उनका नाम है। तो जैसा कि हमने बताया, Swami Vivekananda जी बारंबार अपना नाम बदलते थे अपने आप को छुपाने के लिए। तो गुजरात में Swami Vivekananda जी दो नाम से अधिक हमको मिलते हैं, एक Swami Vivekananda, एक स्वामी सच्चिदानंद। अपनी सुविधा के अनुसार वो नाम परिवर्तन कर लेते थे ताकि किसी के पकड़ में ना आ जाए, खास करके सीआईडी डिपार्टमेंट की पकड़ में ना आ जाए। और अपने गुरु भाइयों से भी दूर रहना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने जब त्रिगुणातीतानंद से बात बाद में हम बात करेंगे, जब पोरबंदर में अचानक मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा दिया, खबरदार, कोई भी दूसरे गुरु भाई को पता ना पड़े कि मैं पोरबंदर में हूँ। तो इसलिए ये दोनों कारण से वो अपने आप को अलग रखना चाहते थे कुछ समय के लिए, गुरु भाइयों से भी अलग रखना चाहते थे और अपने आप को छिपा कर रखना चाहते थे, इसलिए नाम बदलते थे। तो यहाँ पर स्वामी सच्चिदानंद को देखने के लिए जब आए तो देखे तो यही हमारा नरेंद्र भाई है। और Swami Vivekananda जी अभेदानंद जी को देख करके बहुत प्रसन्न हुए। बहुत वर्ष, बहुत समय बाद मुलाकात हो रही थी। दोनों गुरु भाई तो एक साथ श्री रामकृष्ण देव के पास दोनों ने शिक्षा पाई थी और हम जानते हैं किस प्रकार से Swami Vivekananda जी को पहली बार जब समाधि का वह समाधि की स्थिति मिली, उसकी प्रत्यक्ष अनुभूति हुई, उसके बाद में उनको विशेष शक्ति का जो आविर्भाव उनमें हुआ, वो शक्ति का सबसे पहले प्रयोग <laughs> एक्सपेरिमेंट उन्होंने स्वामी अभेदानंद जी महाराज पर किया था काशीपुर के बगान में, उद्यान बाटी में। और श्री रामकृष्ण देव ने कहा था, क्यों रे, अभी कमाना शुरू नहीं है, उसके पहले खर्च करना शुरू कर दिया, अरे पहले कमा ले अच्छी तरह से, फिर दूसरों को इस प्रकार से स्पर्श के द्वारा। और स्वामी अभेदानंद जी को सचमुच में ऐसा लगा मानो इलेक्ट्रिक करंट आ रहा है उनके हृदय में, उनके देह में। तो ये सब बातें हमको मालूम है। तो ये स्वामी अभेदानंद जी और Swami Vivekananda के बारे में अनन्य रिश्ता था। सभी गुरु भाइयों के बीच में अनन्य प्रेम था। तो बहुत ही दोनों खुश हुए। और स्वामी अभेदानंद जी के तो क्या कहना, वे तो अभिभूत हो गए, आंख में से आंसू निकलने लग गए अपने प्रिय गुरु गुरु भाई नरेंद्र भाई को देख करके। और फिर Swami Vivekananda जी मनसुख राम त्रिपाठी से परिचय कराया कि ये मेरे गुरु भाई हैं स्वामी अभेदानंद जी, ये अद्वैत वेदांत में इनकी काफ़ी पकड़ है, आप इनके साथ वेदांत पर चर्चा कर सकते हैं। अब ये बेचारे थके मांदे आए थे, कहाँ नहीं, <laughs> न भोजन करा न खाना खिलाना, थके हुए थे। अब उस समय उनको, पर जो भी हो गुरु भाई की आज्ञा है, तो उन्होंने फिर वेदांत की कुछ बातें बताई। फिर पूर्व पक्ष से इन्होंने काफ़ी जो वाद विवाद के लिए काफ़ी मुद्दे उठाए मनसुख त्रिपाठी ने, और सबका उन्होंने भली बात उत्तर दिया। मनसुख त्रिपाठी बहुत ही प्रसन्न हुए कि आपके गुरु भाई आप ही के समान अत्यंत मेधावान हैं, और फिर उनको आग्रह किया आप यहीं पर इन Swami Vivekananda के साथ ही भोजन ग्रहण कीजिए। दो तीन दिन वहाँ साथ में रहे, फिर स्वामी अभेदानंद जी निकल जाते हैं द्वारका के दर्शन के लिए। तो ये उन्होंने आत्मकथा में लिखा था। इससे हमको पता लगता है कि Swami Vivekananda जी मनसुख राम त्रिपाठी के यहाँ पर जूनागढ़ में रहे थे, और बाद में Swami अभेदानंद जी की आत्मकथा के अनुसार ही उनकी मुलाकात बम्बई में फिर से Swami Vivekananda के साथ होती है, वो भी मनसुख त्रिपाठी के घर में ही होती है।
तो बाद में मनसुखराम त्रिपाठी के साथ उनका ऐसा संबंध हो गया था कि वे बाद में मुंबई में भी, वैसे वो ज़्यादा बम्बई में रहते थे पहले, बम्बई में ही रहते थे, पर बाद में उनको जूनागढ़ के नवाब के प्राइवेट सेक्रेटरी के हिसाब से उनका यह कराया था, अपॉइंटमेंट कराया था। गोकुल जी जाला उस समय थे, जो कि पूरे गुजरात में उस समय बहुत उनका नाम था। तो उन्होंने नवाब जी को बोला कि आपको मैं ऐसा एक प्राइवेट सेक्रेटरी देता हूँ कि जो बम्बई में रहता है, बम्बई, और वो यहाँ पर आप जब बोलेंगे तब यहाँ पर ही रहेगा, तो बम्बई का हमारा बिजनेस और बम्बई के साथ का हमारा एक कनेक्टिंग लिंक हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये मनसुखराम त्रिपाठी वो प्राइवेट सेक्रेटरी थे नवाब के, तो कुछ समय बम्बई में रहते थे, कुछ समय जूनागढ़ में रहते थे। इसलिए बम्बई में भी जब मनसुखराम त्रिपाठी बाद में स्वामी जी जब बम्बई गए, तब भी मनसुखराम त्रिपाठी क्या रहे और वहाँ पर भी स्वामी अभेदानंद जी के साथ उनकी मुलाकात होती है। ये बाद में उसके बारे में चर्चा करेंगे जब कभी समय होगा तो। तो अभी ये मनसुखराम सूर्यराम त्रिपाठी, इनका नाम गुजरात में ऐसा कोई नहीं जो नहीं जानता हो। बहुत ही सुप्रसिद्ध साहित्यकार, अत्यंत विद्वान। 23 मई 1840 को नडियाद में इनका जन्म हुआ और 30 मई 1907 में सड़सठ साल की उम्र में नडियाद में ही इनका निधन हुआ। इस बीच इस सड़सठ साल में उन्होंने बहुत कुछ किया और पहले तो उनकी शिक्षा दीक्षा हुई नडियाद में कुछ हुई, बाद में वो बम्बई गए, एल्फिंस्टन कॉलेज में शिक्षा हुई और वहाँ पर बिजनेस भी किया और बाद में साहित्यकार हुए। और 1870 में, 1870 में उन्होंने धर्मसभा नाम की एक संस्था का गठन किया, जिसका कार्य था गुजराती भाषा को संभालना, उसकी जो असल जो असलियत है उसको बजाय रखना, क्योंकि बहुत सारे उसमें लोग उसमें अंग्रेजी वगैरह अन्य शब्दों को वहाँ प्रवेश करा देते थे, उर्दू शब्दों को प्रवेश प्रवेश करा देते थे। वो चाहते थे कि शुद्ध गुजराती का प्रचार प्रसार हो। उस उद्देश्य से धर्म सभा नाम की एक सभा का, एक संस्था का उन्होंने प्रारंभ किया और धर्म प्रकाश नाम की पत्रिका वो भी उन्होंने प्रारंभ की, जिसके कि स्वयं संपादक थे। और नडियाद में अपनी पत्नी के स्मृति में डाही लक्ष्मी लाइब्रेरी, उनकी पत्नी का नाम था डाही लक्ष्मी, डाही लक्ष्मी लाइब्रेरी ये इस नाम से उन्होंने एक लाइब्रेरी खोली। और ये भी हम बता दें कि इस छगनलाल पंड्या और ये दोनों बहनों साला का उनका रिश्ता था।
मनसुखराम त्रिपाठी, छगनलाल पंड्या। और छगनलाल पंड्या जिस घर में रहते थे युक्तोदय, उसके सामने ही एक मकान है। अभी तक वह हम लोग उसके कंक्लूसिवली कुछ नहीं बोल पाएंगे। कोई कोई लोग बोलते हैं कि वो जो बड़ा मकान है उसी में शायद मनसुखराम त्रिपाठी रहते थे। संभव है, क्योंकि दोनों बहनों ही साले थे और मनसुखराम त्रिपाठी तो बहुत बड़ा मकान, पैलेशियल बिल्डिंग है, तो हो सकता है क्योंकि नवाब के प्राइवेट सेक्रेटरी थे, बहुत संभव है। पर अभी उसके बारे में हम लोग कुछ भी कंक्लूसिवली बता नहीं सकते हैं। पर जो भी होगा, इन्होंने फिर गोकुल जी जाला ने उनको जूनागढ़ के नवाब के प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में रखा, ये बात बताई हमने। फिर उन्होंने और भी बहुत सारा काम किया जूनागढ़ में, तो जो काम किया किया। फिर अठारह सौ छियानवे में उन्हें खास करके गुजराती साहित्य के लिए इनका प्रदान अनन्य है। तो अठारह सौ छियानवे छियानवे में उन्होंने फॉर्बस नाम की संस्था शुरू की वहाँ बम्बई में, और फॉर्बस इनके मित्र थे और इसलिए फॉर्बस जीवन चरित्र उन्होंने अठारह सौ छियानवे में लिखा और 1900 में सुग्न गोकुल जी झाला जीवन चरित्र भी लिखा। शेक्सपियर कथा समा, सम, समाज, ये शेक्सपियर की कथाओं का भी उन्होंने संकलन करके निकाला। ऐसे ये मनसुखराम गो सूर्यराम त्रिपाठी ये सुप्रसिद्ध साहित्यकार और छगनलाल पंड्या के संबंधी, उससे बढ़कर के और भी यदि परिचय मनसुखराम त्रिपाठी का देना है तो वे गोवर्धन राव माधवराम त्रिपाठी के चाचा थे। गोवर्धन राव माधवराव त्रिपाठी को कोई भी गुजरात में न जानता हो ऐसा कोई नहीं है। ये 20 अक्टूबर 1855 को इनका जन्म हुआ नडियाद में ही, और बम्बई में 4 जनवरी 1907 को इनका निधन हुआ, इक्यावन वर्ष की उम्र में। इस बीच छोटे से जीवन में उन्होंने बहुत सारा किया, पर सबसे अधिक वे जाने जाते हैं सरस्वती चंद्र नाम का जो नाम की जो नवल कथा उन्होंने लिखी, नॉवेल। सरस्वती चंद्र का नाम कौन नहीं जानता है। ये एक नॉवेल थी, चार खंड में थी, जिसके ऊपर फिल्म बनाई गई, टीवी शो बनाए गए, ड्रामा कितने कितने इनैक्ट हुए, सिलेबस में भी कहीं कहीं पर दिया गया उसको। इस प्रकार से सरस्वती चंद्र बहुत ही उस समय के ज़माने के सारे सारा उन्होंने सरस्वती चंद्र इस नवल कथा के द्वारा गुजराती साहित्य में क्रांति लाई उन्होंने। इतना ही नहीं, उस समय के समाज पर बहुत बड़ा उसका प्रभाव पड़ा, गुजराती समाज पर। और ये फर्स्ट वॉल्यूम अठारह सौ सत्तासी में निकली और द्वितीय वॉल्यूम अठारह सौ बयानवे में प्रकाशित हुई, तीसरी वॉल्यूम अठारह सौ अंठानवे में प्रकाशित हुई और 1901 में चौथी और अंतिम वॉल्यूम प्रकाशित हुई, अंतिम भाग उसका प्रकाशित हुआ। तो हम देखते हैं कि तीसरे और चौथे भाग में और पहले दूसरे भाग में बहुत अंतर है। बहुत सारी फिलॉसफी, खास करके वेदांत फिलॉसफी की बातें और संन्यासी की बातें, ये सब बातें तीसरे और चौथे खंड में वहाँ पर कही गई है। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि ये जो द्वितीय खंड उन्होंने अठारह सौ इक्यानवे पूरा कर लिया था और Swami Vivekananda अठारह सौ इक्यानवे में वहाँ पर नडियाद आए थे, अठारह सौ बयानवे में नडियाद आए थे, तब तक इन्होंने द्वितीय खंड लिख लिया था। तो स्वामी ऐसा हम मान सकते हैं कि Swami Vivekananda के साथ उनकी मुलाकात हुई होगी नडियाद में, पर उसके लिए हमारे पास कोई भी प्रमाण नहीं है। उनका जो मकान है वहाँ पर नडियाद में, उस मकान में वे गए होंगे कि नहीं, ये भी हमारे पास कोई प्रमाण नहीं है। उसके लिए हम लोग शोध चल रही है। परंतु ये Swami Vivekananda के वेदांत के विचारों से अवश्य प्रभावित हुए होंगे, तभी तीसरे और चौथे ग्रंथ में वेदांत की और संन्यास की, ये सब सन्यासिनी संन्यासी, इन सब की बातें काफ़ी हैं। और फिर ये बहुत बड़े पोएट भी थे, लिटरेरी क्रिटिक भी थे, नॉवेलिस्ट भी थे और गुजराती साहित्य परिषद के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, पहले अध्यक्ष गुजराती साहित्य परिषद के। और इतना अधिक प्रभाव उनका गुजराती समाज पर, गुजराती साहित्य पर है। आज भी गोवर्धन माधवराव त्रिपाठी का नाम कोई नहीं जानता, ऐसा नहीं है। यहाँ तक कि अठारह सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ पंद्रह, 1885 टू 1915, उसको माना गया है गोवर्धन युग। <laughs> गोवर्धन युग के नाम से उस युग को, उस कालखंड को गोवर्धन युग के नाम से रखा गया है, उसको मान जाना जाता है। और 27 अप्रैल 2016 को उनके, उनकी एक पोस्टल स्टैम्प भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वहाँ पर से ये रिलीज की है, पोस्टल स्टैम्प, गोवर्धन राव माधवराव त्रिपाठी। ये गोवर्धन राव माधवराव त्रिपाठी, उनके चाचा तो Swami Vivekananda के साथ काफ़ी आए थे, दो बार उन्होंने उसको उनका आतिथ्य ग्रहण किया था Swami Vivekananda ने, माधव मनसुखराम त्रिपाठी का, उनके चाचा का, तो हम लोग समझ सकते हैं। पर उनको शिक्षा दीक्षा और गुजराती, और गुजराती साहित्य में उनको लाना, ये सबका श्रेय उनके चाचा मनसुखराम त्रिपाठी को जाता है। उन्होंने उनको खुद भी एल्फिंस्टन कॉलेज में पढ़े थे, उनको भी एल्फिंस्टन कॉलेज में पढ़ाया, बम्बई में लाए, उनको उनकी बहुत प्रकार से शिक्षा दीक्षा कराई।
इसलिए गोवर्धन माधवराम त्रिपाठी पर मनसुखराम त्रिपाठी का काफ़ी प्रभाव था और मनसुखराम त्रिपाठी पर Swami Vivekananda का प्रभाव था। यद्यपि उम्र में बहुत छोटे थे Swami Vivekananda, उस समय तो मात्र 27 साल की उम्र, पर गोवर्धन माधव त्रिपाठी तो करीब 27 साल उनसे, 23 साल उनसे बड़े थे। फिर भी वो तो उस समय उनका बहुत नाम था गोवर्धन माधव त्रिपाठी, और Swami Vivekananda को तो कोई जानता ही नहीं था अमेरिका जाने के पहले। फिर भी गोवर्धन, गोवर्धन माधव त्रिपाठी ने Swami Vivekananda को इतना सम्मान दिया, उनकी बातें, सब वेदांत की बातें सुनी और दो बार उनको अपने वहाँ पर उनका अति-, उनको अतिथि के रूप में रखा जूनागढ़ एवं बम्बे में। तो ये गोवर्धन राम माधवराम त्रिपाठी सरस्वती चंद्र के जो नवलकथा के सर्जक, इन पर Swami Vivekananda का प्रभाव था या नहीं उस पर शोध होनी चाहिए। पर अब तक तो हमारे पास केवल दो ही प्रमाण हैं। एक तो अत्यंत सुप्रसिद्ध गुजराती साहित्यकार, गुजराती कवि उशनस, वे कहते हैं कि तीसरे और चौथे सरस्वती चंद्र के तीसरे चौथे खंड में जो बातें आती हैं प्रैक्टिकल वेदांत की, वेदांत की जो सी बातें हैं, ये Swami Vivekananda के वेदांत के विचारों से बहुत मिलती है और बहुत संभव है Swami Vivekananda के विचारों का उन पर प्रभाव पड़ा हो, तभी ये तीसरे और चौथे खंड में उन्होंने वेदांत की बातें लिखी है। ये उनका अनुमान है कि अवश्य वे Swami Vivekananda के विचारों से प्रभावित हुए होंगे, क्योंकि Swami Vivekananda के विचारों का बहुत बड़ा, बहुत एक डायरेक्ट रिफ्लेक्शन, एक उसका, उसकी प्रतिछाया ये तीसरे चौथे खंड में मिलती है कुछ कुछ विचारों में। उसके अलावा स्क्रैप बुक, स्क्रैप बुक एक प्रकार की डायरी जिसमें रफली उन्होंने सब कुछ लिखा था। स्क्रैप बुक ये तीन वॉल्यूम में है और सात भागों में, खंडों में है। उसमें स्क्रैप बुक में स्वामी ये गोवर्धन राव माधवराम त्रिपाठी खुद लिखते हैं कि Swami Vivekananda ने जो अद्वैत आश्रम मायावती में जो उन्होंने निर्माण किया है, वहाँ उस, उसके बारे में जानकर के मुझे बहुत ही, मैं उससे प्रभावित हुआ हूँ और मैं चाहता हूँ कि मैं वहीं पर रह, रह जाऊँ, अद्वैत आश्रम मायावती जाकर के रहूँ। इस प्रकार की वह भावना अपनी स्वयं की डायरी में, स्क्रैप बुक में उन्होंने व्यक्त की है। तो ये दो ही हमारे पास अभी प्रमाण हैं जिससे हम यह समझ सकते हैं कि गोवर्धन राव माधवराम त्रिपाठी भी मनसुखराम त्रिपाठी के समान Swami Vivekananda की भावधारा के संग में आए होंगे। उनसे यद्यपि व्यक्तिगत रूप से उनके मिले होंगे कि नहीं पता नहीं, एक कोई ऐसा कहता है कि वो मिले तो होंगे, क्योंकि जब तीन चार दिन तक नडियाद गए उस समय गोवर्धन और माधव त्रिपाठी नडियाद में ही थे, इस प्रकार की एक बात कोई कहते हैं। तो उन्होंने अवश्य उस समय मुलाकात की होगी Swami Vivekananda जी से गोवर्धनराम त्रिपाठी ने। दूसरी और दूसरी बात है कि कोई कहते हैं कि यदि मुलाकात करते तो उन्होंने अपने पत्र में लिखा रहता। तो 26 अप्रैल अठारह सौ बयानवे को Swami Vivekananda जी ने जो जूनागढ़ के दीवान हरिदास बिहारी देसाई को लेटर जो लिखा कि आपके मित्र हरि मणिभाई जशभाई ने मेरी, मेरा बहुत अच्छा आतिथ्य सत्कार किया और फिर नडियाद में मैं मणिभाई से मिलकर के मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई। मणिभाई नबूभाई भी बहुत बड़े साहित्यकार थे और उनसे भी उनकी काफ़ी बातचीत हुई। मणिभाई नबूभाई का निबंध वो खुद नहीं जा पाए थे शिकागो धर्म सभा में, तो उनका निबंध पढ़ा गया था, पर वो बहुत बड़ा था तो उसको थोड़ा काट छाट किया गया था। स्वामी जी ऐसा बताते हैं अपने पत्र में। ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि ये मनसुखराम त्रिपाठी और ये छगनलाल पंड्या तो ये दोनों संबंधी थे, और इस प्रकार से, और मनसुखराम त्रिपाठी और गोवर्धन राम माधव त्रिपाठी ये तो दोनों चाचे भतीजे थे। ये सब मान लो एक ही परिवार के सब हैं, सभी नडियाद के, उनका नडियाद का ही उनका, और ये हरिदास देसाई भी नडियाद के थे, हरिदास बिहारी देसाई भी नडियाद के थे, मनसुखराम त्रिपाठी भी नडियाद के थे, गोवर्धन माधव त्रिपाठी भी नडियाद के थे, मणिभाई जशभाई भी ओरिजिनल नडियाद के थे। तो ये नडियाद के जो ये सब लोगों के साथ Swami Vivekananda का एक, एक अनन्य नाता था। तो नडियाद में जब स्वामी जी जाएंगे तो उसके बारे में फिर ज़्यादा बातें होगी, पर आज तो हम लोग यहीं पर, अ, यहाँ पर समापन करेंगे इस बात को ध्यान में रख करके कि Swami Vivekananda की तीसरी अंतिम विजिट में वे मनसुखराम त्रिपाठी के यहाँ पर थे। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।